नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो हम यहाँ जिन प्रश्नों की बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन आते हैं। ठीक है, हमें ये बताना है कि प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन आते हैं। ऑप्शन ए शाकाहारी जंतु, ऑप्शन बी मांसाहारी जंतु, ऑप्शन सी सर्वभक्षी जंतु और ऑप्शन डी हरित पादप। तो इसका जो सही आंसर है वह हरित पादप, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। ठीक है, तो प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत जो आते हैं उनको हम हरित पादप या हरे भरे जो पेड़ पौधे होते हैं उनको कहते हैं। ठीक है, तो वे सभी पौधे जो कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं प्राथमिक पोषक या इन्हीं को हम उत्पादक बोल देते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं कि जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और इसी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं, यही कहलाते हैं प्राथमिक पोषक या उत्पादक। और जो पौधे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण करते हैं तो इसमें एक होता है क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल की सहायता के कारण ही जो पौधे होते हैं वह हमें हरे दिखते हैं। ठीक है, तो यह भी अगर कोई पूछे कि जो पेड़ पौधे होते हैं वे हरे क्यों दिखते हैं, तो एक होता है इसमें लवक जिसको बोलते हैं हम क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल के कारण ही जो पौधे होते हैं वह हरे होते हैं। आगे बढ़ेंगे कि आर्की बैक्टीरिया के एक समूह को किसके उत्पादन के लिए उपयोग में लाया जाता है। ठीक है, तो जो आर्की बैक्टीरिया होता है इसको किसके उत्पादन के लिए उपयोग में लाया जाता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए एथेन के, ऑप्शन बी मीथेन के, ऑप्शन सी अम्ल के और ऑप्शन डी एल्कोहल के। तो इसका जो सही आंसर है वह है मीथेन के। ठीक है, तो जो आर्की बैक्टीरिया होता है उसे मीथेन के उत्पादन के लिए उपयोग में लाया जाता है। आगे बात करेंगे कि जो आर्की बैक्टीरिया है इसके जो लक्षण होते हैं वह सामान्य जीवाणुओं से भिन्न होते हैं, और यह जो आर्की बैक्टीरिया है यह दलदल वाले स्थानों और पशुओं के रूमेन में पाए जाते हैं और इनका जो उपयोग होता है वह मीथेन के उत्पादन में होता है। आगे बढ़ेंगे कि अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं। ठीक है, जो कीट होते हैं वह श्वसन कैसे करते हैं ये हमें बताना है। ऑप्शन ए त्वचा से, ऑप्शन बी क्लोम से, ऑप्शन सी फेफड़ों से और ऑप्शन डी वातक तंत्र से। तो इसका जो सही आंसर है वह है वातक तंत्र से। जो कि कीट होते हैं तो अधिकांशतः कीटों में जो श्वसन होता है वह वातक तंत्र के माध्यम से होता है।
आगे बढ़ेंगे कि सभी कीटों में श्वसन की क्रिया होती है, ठीक है। जितने भी कीट हैं वह सभी श्वसन करते हैं और श्वसन के दौरान ही क्या करते हैं कि ऑक्सीजन जो होती है उसको शरीर के अंदर ग्रहण करते हैं और बदले में वो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई श्वसन की क्रिया। और इस श्वसन के लिए जो कीट होते हैं उसमें वायु नलियां या ट्रैकी का जाल बिछा होता है, ठीक है। तो यह सीधा क्या करते हैं कि वायु नलियां ट्रैकी का जाल होता है जिसे हम वातक तंत्र कहते हैं, और इसी तंत्र से जो बाहर की वायु है यह शरीर की प्रत्येक कोशिकाओं तक पहुंच जाती है, ठीक है। तो जैसे कोई भी कीट है तो उसमें जो ऑक्सी-, ऑक्सीजन है वह वातक तंत्र या वायु नलियों के द्वारा ही पहुंचती है। आगे बढ़ेंगे कि जल की अधिकतम मात्रा जिसकी पौधों को आवश्यकता होती है वह उसे अवशोषण निम्न के माध्यम से करते हैं, ठीक है। तो हमें बताना है कि जो पौधे हैं वह जल का अवशोषण करते हैं तो सबसे ज़्यादा वह किससे अवशोषण करते हैं ये हमें बताना है। ऑप्शन ए भ्रूणीय जोन से, ऑप्शन बी बढ़त बिंदु से, ऑप्शन सी दीर्घीकरण जोन से और ऑप्शन डी जड़ों के बालों से। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी जड़ों के बालों से, ठीक है। तो जो पौधे होते हैं वह सबसे ज़्यादा जो पानी का अवशोषण करते हैं वह जो जड़ होती है और जड़ में जो छोटे-छोटे बाल होते हैं उन्हीं के माध्यम से करते हैं। आगे बढ़ेंगे कि पौधे अपनी जड़ों के बालों के द्वारा भूमि से जल का अवशोषण करते हैं। जड़ों के बाल एक प्रकार की पतली भित्ति वाली एक कोशीय संरचनाएं हैं जो जड़ों के बाहरी भाग के एपिडर्मिस से निकली होती हैं, ठीक है। तो इससे हम देख सकते हैं कि जो पेड़ पौधे हैं या जड़ों के जो बाल होते हैं उनसे सबसे ज्यादा जल का अवशोषण करते हैं। आगे बढ़ेंगे कि हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं, ठीक है। हमें बताना है कि जो हाइड्रोफाइट होता है वह किसे कहते हैं। ऑप्शन ए एक सामुद्रिक जानवर को, ऑप्शन बी एक जलीय पौधे को, ऑप्शन सी एक पौधीय रोग को और ऑप्शन डी एक जड़ रहित पौधे को। तो इसका जो सही आंसर है वह एक जलीय पौधे को, ठीक है। तो जो हाइड्रोफाइट होता है उसे हम कहते हैं एक जलीय पौधा, जो कि जलीय पौधा हो उसे हम बोलते हैं हाइड्रोफाइट। जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं तो यह एक जलीय पौधा है और इसी को बोलते हैं हाइड्रोफाइट। आगे बढ़ेंगे कि बहुत अधिक जल वाले स्थान पर पाए जाने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट या हिंदी में इसको बोलते हैं जलोदभिद, ठीक है। इसमें बड़े-बड़े अंतरकोशीय स्थान होते हैं जिसमें वायु भरी होती है जो कि पौधों को तैरने में सहायक होते हैं। और इन पौधों में यांत्रिक ऊतक भी बहुत कम विकसित होते हैं या उनका पूर्ण अभाव होता है। आगे बढ़ेंगे कि पौधों द्वारा ली गई विकीर्ण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है, ठीक है। तो पौधे जो विकीर्ण ऊर्जा होते हैं उससे क्या परिणाम होता है? ऑप्शन ए जल का प्रकाश अपघटन, ऑप्शन बी क्लोरोफिल का ऑक्सीकरण, ऑप्शन सी ऑक्सीजन का अपचयन और ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड का ऑक्सीकरण। तो इसका जो सही आंसर है वह है जल का प्रकाश अपघटन, ठीक है। तो पौधों के द्वारा जो विकीर्ण ऊर्जा ली जाती है तो उसका परिणाम होता है कि जल होता है उसका प्रकाश अपघटन हो जाता है। आगे बढ़ेंगे कि पौधों द्वारा ली गई विकीर्ण ऊर्जा जो कि रेडिएंट एनर्जी होती है, इसका परिणाम होता है जल का प्रकाशीय अपघटन। और इसमें जो जल होता है वह उसके अणु टूटकर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस बनाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे कि मरुभूमि के पादप अधिकतर होते हैं, ठीक है। जो मरुस्थल होता है या मरुभूमि होती है तो यहाँ के जो भी पादप होते हैं वो कैसे होते हैं? Option A viviparous, option B मासल, ऑप्शन सी शाकीय या ऑप्शन डी विषमपर्णी। तो इसका जो सही आंसर है वह है मासल, ठीक है। तो जो मरुस्थल होता है या मरुभूमि होती है वहां पर जो भी पेड़ पौधे होते हैं या पादप होते हैं वो कैसे हो जाते हैं? यह मासल टाइप में हो जाते हैं। आप देख रहे हैं ये जल का अवशोषण करने, जल जो है उसको एकत्रित करने के लिए ऐसे हो जाते हैं। और इन पौधों की जो पत्तियां हैं वह पत्तियां पत्तियों को रूप न लेके कांटों का रूप ले लेती हैं। आप देख रहे हैं छोटे छोटे से कांटे, तो ये क्या है, इन पौधों की पत्तियां हैं। और ये मांसल संरचना हो जाती है जिससे कि जल इनका ज्यादा दिन इनको जल की पूर्ति होती रहे। आगे बढ़ेंगे कि सेब के फल में लाली का क्या कारण है, यानी सेब जो होता है लाल रंग का, या किस कारण होता है? Option A anthocyanin, option B lycopene, option C carotene और ऑप्शन डी जेंथ्रोफिल। तो इसका जो सही आंसर है वह है एंथोसाइनिन, ठीक है। तो जो सेब होता है अगर वो लाल कलर का है तो वह किस कारण से है? वह है एंथ्रोसाइनिन के कारण। आगे बढ़ेंगे कि पपीते में पीले रंग का कारण क्या है, ठीक है। पपीता पीला रंग का होता है तो इसका कारण क्या है ये हमें बताना है। Option A papain, option B lycopene, option C caricaxanthin और ऑप्शन डी कैरोटीन। तो इसका जो सही आंसर है वह है कैरिकाजेंथिन, ठीक है। तो पपीता जो पीले रंग का होता है वह कैरिकाजेंथिन के कारण होता है। आगे बढ़ेंगे कि पपीता का वानस्पतिक नाम होता है कैरिका पपाया, ठीक है। कैरिका पपाया इसका वानस्पतिक नाम है और इसमें कैरोटीन जो होता है वह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और जो इसमें पपेन एंजाइम होता है, तो पपेन एंजाइम ये होता है प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है, लेकिन इसका जो रंग पीला होता है वह होता है कैरिकाजेंथिक वर्णक के कारण। ठीक है, तो यह आपको इसमें इतनी जो जानकारी है वह याद रखना है कि इसका वानस्पतिक नाम कैरिका पपाया, कैरोटीन इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, पपेन एंजाइम का काम होता है प्रोटीन को पचाना, और कैरिकाजेंथिन वर्ण के वर्णक के कारण ही इसका रंग जो होता है वह पीला होता है। ठीक है, तो ये पपीते के बारे में कुछ जानकारी थी। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।